नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल N.P Group में। तो दोस्तों देखिए एक नई जानकारी है दोस्तों, नोएडा की बहुत अच्छी जानकारी है। और इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, नोएडा के लिए 25 जनवरी बना ऐतिहासिक दिन। अब देखिए दोस्तों ये ऐतिहासिक दिन कैसे बना नोएडा के लिए 25 जनवरी, तो इसमें और भी जानकारी है, तो बने रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों इसकी जानकारी ले लेते हैं, तो बने रहिए हमारे साथ। 25 जनवरी का दिन शहर के 42 साल के इतिहास में सबसे ऐतिहासिक दिन रहा। पहली बार एक ही दिन नोएडा में एक्वालाइन मेट्रो सहित 10 बड़ी परियोजनाओं का लोकार्पण व शिलान्यास हुआ। खुशी की बात यह है कि 7000 करोड़ रुपए की इन परियोजनाओं में कई ऐसे बड़े प्रोजेक्ट हैं जिनका प्रस्ताव वर्षों पहले बना था। हालांकि अलग-अलग पेच फंसे होने की वजह से बात आगे नहीं बढ़ पा रही थी। करीब 10 महीने पहले इन प्रोजेक्टों के काम 40 से 60 परसेंट तक हुए थे। पिछले 8-10 महीनों में अथॉरिटी ने युद्ध स्तर पर काम किया है, जिसके चलते 25 जनवरी का दिन नोएडा के लिए यादगार बन पाया। फंड और तकनीकी पेच में फंसे थे प्रोजेक्ट। एक्वालाइन का काम एक साल पहले तक 50 परसेंट भी नहीं हो पाया था। लोन न होने व फंड की कमी से काम अटका था। पिछले एक साल में इसमें युद्ध स्तर पर काम हुआ है। 12 साल से चिल्ला एलिवेटेड Road का प्रोजेक्ट जमीन व तकनीकी कारणों के चलते फंसा था। 600 करोड़ रुपए की इस परियोजना पर शिलान्यास के एक घंटे बाद शुक्रवार से काम शुरू करा दिया गया। यमुना पुल चार साल से अटका था। छह महीने पहले मात्र 60 फीसदी काम हुआ था। ट्रैफिक पार्क 2015 से अटका था। छह महीने पहले मात्र 50 फीसदी काम हुआ था। इसी तरह शाहदरा ड्रेन पुल, शिल्पहाट और कमांड कंट्रोल रूम का भी वर्षों से धीमी गति से चल रहा था। तो दोस्तों देखिए ये काम जो पहले अटके पड़े थे, सभी रुके पड़े थे, अब वो पूरे कंप्लीट हो गए हैं और उनका शिलान्यास भी कर दिया है योगी जी ने। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और हमारी वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद दोस्तों।